हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि त्वचा पर बड़े रोम छिद्र हम कैसे भर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ये बहुत ही भद्दे लग सकते हैं, जिसके कारण आप अपनी त्वचा को लेकर थोड़े असहज महसूस कर सकते हैं। संयोग से ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जिनका उपयोग करके आप रोम छिद्रों को भर सकते हैं, जैसे कि त्वचा की नियमित देखभाल, लेज़र ट्रीटमेंट, घरेलू उपचार। और ज़्यादा जानने के लिए हमारे इस वीडियो को पूरा देखिए। तो दोस्तों देखते हैं घरेलू उपचार में हम क्या-क्या कर सकते हैं। बर्फ़ का प्रयोग करें दोस्तों। त्वचा पर छिद्रों के ऊपर बर्फ़ के टुकड़े को लगभग 10 से 15 सेकेंड तक घिसने से आपकी कुछ ही देर के लिए त्वचा कस जाएगी, छिद्र भर जाएंगे और छिद्र छोटे दिखेंगे। बेकिंग सोडा, जी हाँ दोस्तों, एक चम्मच बेकिंग सोडा और थोड़े से पानी को मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें। अब इस पेस्ट को उस जगह लगाएं जहां पर आपको समस्या है और इसे गुनगुने पानी से धोने से पहले 5 से 10 मिनट के लिए सूखने दें। यह छिद्रों की उपस्थिति को कम करने में और मुहासे लड़ने में मदद करेगा। दोस्तों, आप एग वाइट मास्क बना सकते हैं। अंडे की सफ़ेदी का मास्क छिद्रों को कसने और उन्हें छोटा दिखाने के लिए अच्छा माना जाता है। आपको कम से कम एक कप ताज़े संतरे के रस साथ दो कच्चे अंडे को सफ़ेदी मिलाएं। इस मास्क को चेहरे पर लगाएं और इसे गुनगुने पानी से धो दें। कम से कम 15 मिनट बाद। संतरे का रस आपकी रंगत निखारने में भी मदद करेगा। दोस्तों, जो सबसे आसान उपाय है, अपने चेहरे को साफ रखें। जी हाँ, जब रोम छिद्र धूल मिट्टी और तेल से ढक जाते हैं तब ये और भी बड़े और साफ दिखाई देने लगते हैं। इसलिए अपनी त्वचा को ऊपर जमा धूल मिट्टी और तेल की मात्रा को कम करने के लिए ज़रूरी है कि आप चेहरे को साफ रखें। अपने चेहरे को सुबह एक बार और शाम को एक बार अच्छे से धोएं। इससे ज़्यादा बार धोने के कारण आपकी त्वचा सूखी, इसी में जलन और इसके कारण रोम छिद्र भी और बड़े लगने लग सकते हैं। दोस्तों, आप त्वचा पे एक्सफोलिएट करें। त्वचा को एक्सफोलिएट करने से चेहरे की मृत त्वचा को हटाने में मदद मिलेगी, जो सामान्य त्वचा पर मौजूद धूल मिट्टी और तेल के साथ मिलकर रोम छिद्रों में अवरोध पैदा करती है। दोस्तों, इसके अलावा आप मुहासे रोकने वाले मॉइस्चराइजर को उपयोग कर सकते हैं।
पर मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप घरेलू उपाय ही अपनाएं, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेंगे। और दोस्तों, सबसे अच्छा है चेहरे पर भाप, इसको स्टीम ट्रीटमेंट भी बोलते हैं। रोम छिद्रों की दिखावट को कम करने के लिए भाप ट्रीटमेंट बेहद श्रेष्ठ है। ऐसा इसलिए क्योंकि गर्म भाप रोम छिद्रों को खोल देती है और कोई भी गंदगी या तेल के जमाव को बाहर निकाल देती है। दोस्तों, यह तो कुछ उपाय। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में दोस्तों कमेंट ज़रूर लिखिएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और आपकी कोई भी परेशानी है please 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 comment box में लिखिए, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे, वह भी फ्री ऑफ कॉस्ट। धन्यवाद दोस्तों।